नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि emluz cream का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, emluz cream को कैसे लगाना चाहिए और emluz cream की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि emluz cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। emluz cream एक एंटीफंगल दवा है। emluz cream का उपयोग फंगल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जख्म आदि लक्षण दिखाई देने लगते हैं। इसके अलावा फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा पर पपड़ी जमना, त्वचा का पपड़ी बनकर उतरना, त्वचा में दरारें होना, त्वचा का कुछ हिस्सा सफ़ेद व नरम होना आदि लक्षण भी फंगल इन्फेक्शन होने पर हो सकते हैं। फंगल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। फंगल इन्फेक्शन नाखूनों और जांघों में भी हो सकता है, इसलिए नाखूनों और जांघों के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर emluz cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि emluz cream को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। emluz cream को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए और हाथों व प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद emluz cream की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैला कर लगानी चाहिए और emluz cream को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। emluz cream को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इन्फेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर emluz cream को दिन में एक ही बार लगाने की सलाह देते हैं। डॉक्टर emluz cream को एक सप्ताह से लेकर दो सप्ताह तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि emluz cream की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में emluz cream की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में emluz cream की वजह से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन, त्वचा में खुजली, त्वचा में रेडनेस, त्वचा में सूजन और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। अगर आपको emluz cream को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर छाले होना और त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना ज्यादा होती है या ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो ये लक्षण emluz cream की वजह से एलर्जी होने पर भी हो सकते हैं। यदि आपको emluz cream को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि emluz cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। फंगल इन्फेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है, इसलिए जब तक फंगल इन्फेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए तब तक संक्रमित व्यक्ति के कपड़ों और शारीरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। emluz cream को आँख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए emluz cream को आँख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि emluz cream प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को emluz cream को न लगाने की ही सलाह देते हैं। लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को emluz cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका emluz cream से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।